हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10 ka urdu का जो आप लोगों का आज एग्जाम हुआ है उसका हम लोग सॉल्यूशन देखने वाले हैं objective का। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा लेना ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखेंगे हम लोग शुरू से अंत तक कि कितने क्वेश्चन आप लोगों ने सही किया, इसको मिला करके, और कमेंट बॉक्स में जरूर हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि आप लोगों का कितना नंबर आने वाला है। ठीक है, तो बिल्कुल आप लोगों को कमेंट कर कर बताना है कि आप लोगों का कितना नंबर आज के इस एग्जाम में आप लोगों का आया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहला सवाल आप लोगों से पूछा गया था गुल्ली डंडा किस अफसाना निगार का अफसाना है। तो बहुत बार हम लोगों ने क्यूज़ किया था, ऑनलाइन किया, मतलब कि objective किया, आप लोगों को पढ़ाया गया। बिल्कुल हमने ट्रिक भी बताता था कि मुझे प्रेम है, मुझे किस खेल से प्रेम है, गुल्ली डंडा से प्रेम है, गुल्ली डंडा से प्रेम है। कई बार मैंने ट्रिक के साथ भी पढ़ाया था। और यहाँ देखिए आप लोगों के एग्जाम में छप गया पहला क्वेश्चन, प्रेमचंद इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए दो फिरलोंग लंबी सड़क, मैंने कई बार कई बार आपको बता रहा था मैं कि दो फिरलोंग लंबी सड़क हमारे जो कौमी भाई है, बहुत बार मैंने बोला था कि इसलिए हमने ट्रिक पढ़ाया था कि आप भूल भी जाओगे तो आप गलती नहीं करोगे। हमारे कौमी भाई जो है कृष्ण जी का नाम लेकर के लंबी लंबी सड़कें पार कर जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे कृष्णचंद्र आ गया, आ गया ना, देखिए आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन पे था अफसाना आईसीएस। अफसाना आईसीएस में कौन था? मंगू था। मंगू तो कोचवान वाले में था, ये सब का तो कोई नाम ही नहीं है। कौन है? वाहिद, वहीद था, वहीद। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन का हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए अहमद नदीम कासमी का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो अहमद नदीम कासमी का कौन सा अफसाना शामिल है? तो सुल्तान है। कौन है? सुल्तान है। ठीक है, मैंने आज सुबह में इसको बताया था, जिस समय आप लोग का क्लास खत्म हो रहा था तो उस समय हमने रिपीट किया था, उस घड़ी भी मैंने पढ़ाया। देखिए ये भी मेरा पढ़ाया हुआ आ गया आप लोगों के इसमें। चलते हैं अगले सवाल पे। अब अगला सवाल देखिए क्या है, सबक गुदड़ी का लाल, गुदड़ी का लाल का जो है मुसनिफ कौन है आपको बताना है। तो गुदड़ी का लाल का जो मुसनिफ हो जाएगा वो हो जाएगा अल्ताफ़ हुसैन हाली हो जाएगा, नहीं सॉरी मौलवी अब्दुल्ला हक हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि मजमून, क्वेश्चन नंबर छः में कह रहा है कि मजमून जिगर साहब के मुसनिफ का बयान कीजिए। तो मजमून जिगर साहब का जो मुसनिफ कौन है बताइए। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो मोहम्मद तुफैल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मोहम्मद तुफैल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, क्लास में किताब पढ़ी पढ़ी गई, ये कौन सा हो जाएगा? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, वह कलमा जिससे किसी काम का करना या होना मालूम होता है उसको क्या बोलते हैं? फेल कहते हैं। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर आ, इसमें भोला, इस अफसाना भोला, अफसाना भोला में भोला रात के वक्त किसकी तलाश में घर से बाहर निकल गया था? तो मामू जी की तलाश में निकला था, मामा की तलाश में निकला था। ठीक है, इसको भी आप लोग देख लो। अगला सवाल देखो क्या है, राजेंद्र सिंह बेदी का मशहूर नॉवेल कौन सा है? तो राजेंद्र सिंह बेदी का जो मशहूर नॉवेल है वो है एक चादर मैली सी। ठीक है, ये सब अफसाना है बाबू, नॉवेल के बारे में पूछा है। ठीक है, याद रखिएगा। तो हो जाएगा एक चादर मैली सी।
ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अफसाना नया कानून का मरकजी किरदार कौन है? तो अफसाना नया कानून का जो मरकजी किरदार है वो मंगू कोचवान हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है सआदत हसन मंटू कहाँ पैदा हुए थे? तो सआदत हसन मंटू जो पैदा हुए थे ये लुधियाना पंजाब में, ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है अफसाना भीख में किस जगह की कहानी का बयान किया गया है? तो मोती नगरी का, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा चौदह में अफसाना भीख का मरकजी किरदार मर्द मरकजी अफसाना भीख का मरकजी मर्द किरदार आपको बताना है। तो अगर लड़की बोलता तो रजनी हो जाता, लेकिन लड़का का नाम बोला तो यहाँ कैलाश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी चार ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब अगला सवाल देखो क्या है, अल्ताफ़ हुसैन हाली के सवाना की किताब का क्या नाम है? तो अल्ताफ़ हुसैन हाली के सवाना की किताब का नाम है हयात जावेद, ठीक है, इसको देख लीजिएगा आप लोग, ये भी पढ़ाया गया है, ये भी पढ़ाया गया है, ठीक है, देख लीजिएगा। भागमती किस ड्रामे का किरदार है? तो भागमती जो है आजमाइश किरदार है, आजमाइश का है, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह में देखिए क्या है, आपके निसाब में शामिल सैयद आबिद हुसैन की आप बीती कौन सी है? तो सैयद आबिद हुसैन की जो आप बीती है वो है आपका चोरी और इसका कफ़ारा, ठीक है, देख लेना है आप सभी को। नेक्स्ट देखो क्या है अठारह में, मजमून चकबस्त लखनवी किस मजमून निगार का मजमून है? तो किस मजमून निगार का है? सही जवाब हो जाएगा आल अहमद सुरूर का, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। उसके बाद आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल में कह रहा है कि आल अहमद सरूर कहाँ के रहने वाले थे? तो आल अहमद सरूर जो थे वो कहाँ के रहने वाले थे? तो बदायूं के रहने वाले थे, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब होगा। अगला सवाल देखो क्या है, ज़माना कदीम में इंसानी ज़िंदगी किसके गिर्द घूमती थी? ज़माना कदीम में इंसानी ज़िंदगी जो थी वो किसके गिर्द घूमती थी? सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, कुदरत व वसाइल की ओर, ठीक है, देख लीजिएगा। नेक्स्ट गज़ल, इसमें थोड़ा हमको डाउट है, ठीक है, इस वाले में हमको डाउट है, ठीक है, मुझे उतना टाइम नहीं मिला कहानी पढ़ने का, आप लोग इसका कमेंट करके बता देना इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है ना, मुझे इसमें थोड़ा सा डाउट लग रहा है, देख लेना आप लोग। गज़ल का गज़ल का वह शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस बयान करता है क्या कहलाता है? तो गज़ल का जो वह शेर हो जाएगा वो क्या जाएगा, मक्ता कहला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, लाई हयात आई कज़ा ले चली चले आ, ले चली चले हैं, कज़ा के क्या माने? तो कज़ा के माने देखो ज़िंदगी तो होगा नहीं, हयात भी होगा नहीं, बेखुदी होगा नहीं, तो मौत ही होगा, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट सवाल पे। अब अगला सवाल देखो क्या है, कह रहा है साद अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे? तो साद अजीम आबादी कहाँ पैदा हुए थे आपको बताना है। तो साद अजीम आबादी पैदा हुए थे आपके पटना में, कहाँ हुए थे? पटना में पैदा हुए थे, ठीक है, याद रखिएगा। इसको भी हमने किसी वीडियो में ट्रिक से बताया था। आलम रोज़गार को आसान बना दिया, ये किस शायर की गज़ल का मतला है बताइए? आलम रोज़गार को आसा बना दिया, ये हो जाएगा आपका असगर गोंडवी का, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। नेक्स्ट है असगर गोंडवी जो है का असल वतन कहाँ है? तो असगर गोंडवी का जो असल असल वतन है वो हो जाएगा आपका गोरखपुर, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, गोरखपुर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो आप लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, यास यकाना चंगेज़ी का असल नाम क्या है? तो यास यकाना चंगेज़ी का जो असल नाम हो जाएगा मिर्ज़ा वा, वाजिद हुसैन हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा।
चलिए अगला सवाल देखिए क्या है, जिस नज़्म में तमाम मिसरे बराबर हों मगर इनमें काफ़िये की पाबंदी हो, इसको क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 27, इसका सही जवाब हो जाएगा नज़्म मुअर्रा। और ये वाला सवाल हमने जो लास्ट में आपका मेरा खुद का हैंड राइटिंग हैंड सेट था, जिसको हमने आपको उपलब्ध किया सेट 10, मैंने मेरा जो खुद का सेट 10 था उसमें क्वेश्चन नंबर 23 में ये वाला बताया गया था। क्वेश्चन नंबर 23 में, जिसमें मैंने खुद से अपने हाथों से हैंड सेट जो बना के आपको दे रहा था, 10 सेट दिया था, तो 10वां जो लास्ट वाला जो सेट था उसमें आप देखोगे क्वेश्चन नंबर 23 में मैंने ये वाला सवाल आपको बताया था, 25 को सवाल आपको दिए थे उसमें, ठीक है, तो ये सवाल वहाँ से आया था, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नज़्म हकीकत हुस्न में खुदा से किसने सवाल किया था? तो किसने किया था? हुस्न ने किया था, ठीक है, उन्हीं, उन्हीं दोनों में हो रहा था बातचीत। फलक पर यह आम हुई अख्तर शेरानी ने, ये अख्तर शहर के माने क्या है, ठीक है, तो सुबह का सितारा ही हो सकता है, ठीक है, देख लीजिएगा आप लोग वैसे। नेक्स्ट देखिए क्या है, अख्तर शेरानी का असल नाम क्या था? तो अख्तर शेरानी का जो असल नाम था वो हो जाएगा दाऊद खां। कौन हो जाएगा? दाऊद खां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, ठीक है, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 31 में कह रहा है कैफ़ी आज़मी को कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? कैफ़ी आज़मी की कौन सी नज़्म जो है वो आपके निसाब में शामिल है? तो आंधी जो है आपके निसाब में शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए 32 में कह रहा है कि फितरत की दी हुई मुसर्रत खोकर, यह किस शायर की रुबाई है? तो ये किस शायर की रुबाई है आपको बताना है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका तलुक चंद्र महरूम की, ठीक है, ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या, एक हल्का जंजीर तो जंजीर नहीं, ये किस शायर की रुबाई है? तो ये जो शायर की रुबाई है आपका ये हो जाएगा आपका फिराक गोरखपुरी की है। किसकी है? फिराक गोरखपुरी की, ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। 34 में देखिए कह रहा है कि अफसाना गुल्ली डंडा में मुसनिफ ने अपने किस दोस्त का नाम बयान किया है? तो गया हो जाएगा भाई, गया, ऑप्शन नंबर 4 गया हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 में कह रहा है कि आपके निसाब में देवंदर देवंदर सितार रिश्तरार रिश्त तैयारी थी कि कौन सा अफसाना है? क्या लिखा है? देवंद रस तैयारी, हाँ थी का कौन सा अफसाना है? तो देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा आपको बताना है इसमें सही जवाब। तो देखिए इसमें देवन से हमने एक बार इसका देवन से इसका जो हम बता रहे थे इन देवात इन अन देवता, हमने ट्रिक भी बताया था आपको, ठीक है। इसके नाम में हमने बताया था ना, देखो इसमें देवंद है बाबू और इसमें अन देवता है, तो दोनों में देव देव आ रहा था। तो कल, आज नहीं कल हम पढ़ा रहे थे तो आप लोगों को यहाँ पर ट्रिक इसका बताया था मैंने, ठीक है, लेकिन आप लोग भूल गए, तो देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब हो जाएगा। दर्जा जेल में से रतन सिंह का अफसाना कौन है? तो दर्जा जेल में से रतन सिंह का जो अफसाना है वो हो जाएगा आपका मन का तोता। मैंने बहुत बार बताया तोता क्या होता है, रटते रहता है, ठीक है, रटते रहता है, रतन रटन रत, रतन से रटन हम बोले थे, रटन मन का तोता, ठीक है, आप लोगों ने जरूर किया होगा मुझे उम्मीद है। मुहावरा आसमान के तारे तोड़ने का क्या अर्थ है? तो बहुत मुश्किल काम को कर देना भैया, भाई सही जवाब लिखा है आपने। उसके बाद देखते हैं आगे का सवाल।
अगला सवाल है, एक अनार सौ बीमार का क्या मतलब है? तो इसका बताइए क्या हो जाएगा, एक चीज़ से बहुत चाहने वाले, ठीक है, एक चीज़ को बहुत सारा चाहने वाला जो होता है उसी का होता है। मुहावरा आंसू पी जाने का क्या माने होता है? तो मुहावरा आंसू पी जाने का मतलब हो जाएगा गम खा जाना, यानी कि सब्र कर लेना। गुलाम में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना, गुलाम नहीं कलाम है, कलाम में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना जो एक दूसरे के ज़िद हों को क्या कहा जाता है? अब आप ही बताओ, हमने कई बार बोला देखो बाबू इसमें ज़िद आ रहा है, ट्रिक से पढ़ा रहे थे, ज़िद आ रहा है तो यहाँ पे भी तज़ाद कर देना, बताएं ना, बहुत बार ये सवाल रिपीट हुआ है, तो ज़िद का तज़ाद याद कर लेना ट्रिक से, आ गया ना। तो मुझे लगता है मेरा ट्रिक यहाँ पर कम से कम थर्टी परसेंट मेरा ट्रिक यहाँ पे काम आया है, मैं ये नहीं कह रहा कि फिफ्टी परसेंट आया, थर्टी परसेंट मेरा ट्रिक काम आया है। और ये ट्रिक वाला नाम वाला जो मैंने वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड किया उसमें से भी दस बीस परसेंट, चार पाँच सवाल उसमें से आ गया है, ठीक है। तो लगभग मैं अपने हिसाब से कहता हूँ कि मेरा फिफ्टी परसेंट जो है मेहनत काम आई है। बाकी आप लोग कमेंट कर कर बताइए कि मेरा पढ़ाया हुआ आप लोगों को कुछ भी काम आया कि नहीं आया। आखिरी समय पे जब आप लोगों का कोई साथ नहीं दे रहा था तो हम आपके लिए वीडियोस बना रहे थे काफ़ी मेहनत करके, तो मेरी मेहनत आप लोगों के काम थोड़ी सी भी अगर आई है तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और हाँ चैनल को यदि पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और Class 10 पास करने के बाद आप लोग अलेवंथ में जाओगे तो आपका साथ हमारा साथ बना रहे। मेरे सेकंड चैनल को ज़रूर से ज़रूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। सभी का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, वहाँ से सभी को ज्वाइन कर लीजिएगा। आगे आने वाले वीडियोस का लिए नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.